गाइज आज हम देखेंगे कि HCF या फिर GCD दोनों एक ही बात है, किस तरह निकाला जाता है Python प्रोग्रामिंग के अंदर। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ यूजिंग Python, और यहाँ पर मैं यूजिंग Python लिख रहा हूँ, लेकिन कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आप ये टेक्निक यूज़ कर सकते हो HCF निकालने की। तो क्या है ये टेक्निक HCF निकालने की और किस तरह से आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हो, आज इसी बारे में बात करूँगा। और चीज़ों को सिंपल बनाने के लिए यहाँ पर मैं नंबर लाइन बना लूँगा, एक स्ट्रेट लाइन इस तरह से यहाँ पर बना लूँगा और स्ट्रेट लाइन में मैं काम करूँगा। आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ number zero one two and so on यहाँ पर जाएगा नंबर लाइन के अंदर। मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ कि इस नंबर लाइन को बनाने का पर्पस क्या है। सबसे पहले HCF होता क्या है। मान लो मैं यहाँ पर टू लिखता हूँ या फिर मैं ट्वेंटी टू लिखता हूँ और टू लिखता हूँ, और मैं आपसे बोलता हूँ इन दोनों का HCF निकालो कि क्या है इसका HCF। अब कुछ लोग इस चीज़ को ना रट लेते हैं, कहते हैं यार ऐसे निकालते हैं HCF, लेकिन मैं आपको बताता हूँ मतलब क्या है HCF है क्या चीज़। HCF stands for highest common factor, ठीक है। क्या है ये? Highest Common Factor. और इसका मतलब क्या है? कॉमन फैक्टर पहले बात देखते हैं क्या होता है, फिर Highest Common Factor देखेंगे। कॉमन फैक्टर का मतलब जो इसको भी डिवाइड मार दे, इसको भी डिवाइड मार दे, वो कॉमन फैक्टर है। अगर मैं बात करूं नाइन की और उसी के साथ साथ मैं बात करूं एटीन की, इन दोनों को कौन डिवाइड मार देगा? इन दोनों को थ्री डिवाइड मार देगा, तो एक कॉमन फैक्टर थ्री है। और कौन सा डिवाइड मार देगा? इनको नाइन भी डिवाइड मार देगा। और कौन सा है जो दोनों नंबर को डिवाइड मार देगा? बस यही है। लेकिन इसका HCF क्या होगा? इसका HCF होगा नाइन, क्योंकि सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर इसमें नाइन है। तो मैं कहूँगा nine is the nine is the HCF of nine and eighteen, ठीक है। तो ये चीज़ इस तरह से काम करती है। मैं यहाँ पर इसको ज़रा मिटा देता हूँ और यहाँ पर मैंने आप लोगों को कॉमन फैक्टर के बारे में बताया। तो Highest Common Factor यहाँ पर मैंने लिखा। अगर इनके कॉमन फैक्टर्स की बात करूँ तो सिर्फ टू आ रहा है यहाँ पर, और वन हमेशा एक कॉमन फैक्टर होता है, ठीक है। वन हमेशा एक कॉमन फैक्टर होगा दोनों का, टू है इन दोनों का common factor, that's about it. HCF इसका टू हो जाएगा, क्योंकि यार हाईएस्ट जो कॉमन फैक्टर्स में से मुझे मिला वो टू मिला। तो किसी भी किन्हीं भी दो नंबर्स का HCF कैसे निकाल सकते हैं? अगर मैं इनका प्राइम फैक्टराइजेशन कर दूं, जैसे कि मान लो मैं मुझे फोर और सिक्स का निकालना है HCF, तो मैं कहूँगा फोर होता है टू मल्टीप्लाई बाय टू और सिक्स होता है टू मल्टीप्लाई बाय थ्री। इन दोनों में जो भी कॉमन आ रहे हैं, जितने भी कॉमन आ रहे हैं सबको मैं ले लूँगा, ठीक है। और अभी तो सिर्फ टू आ रहा है तो इसका HCF टू आ जाएगा। एक और एग्जाम्पल देता हूँ आप लोगों को, फोर्टीन और उसी के साथ साथ मैं एक और ले लेता हूँ, थर्टी ले लेता हूँ। इन दोनों का HCF निकालना है अगर, तो फोर्टीन क्या है? फोर्टीन है टू मल्टीप्लाई बाय सेवन, थर्टी है two multiply by three multiply by five, ठीक है। तो टू कॉमन है। अब अगर मान लो इसमें एक और चीज़ कॉमन होती तो वो भी मैं ले लेता और उन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेता। तो एक अच्छा एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, ट्वेंटी एट ले लेता हूँ एक और उसी के साथ साथ ट्वेल्व ले लेता हूँ। ट्वेंटी एट और ट्वेल्व का HCF अगर मुझे निकालना है तो मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा twenty eight is Two multiply by seven multiply by two, twelve is six multiply by, sorry मैं यहाँ पर सिर्फ प्राइम नंबर्स लूँगा, सिर्फ प्राइम नंबर्स लूँगा, यानी कि उनको इतना तोड़ दूंगा कि उनको तोड़ा ना जा सके। फिर जैसे two multiply by three multiply by two करूँगा इसको मैं, तो यहाँ पर देखो टू कॉमन है और टू कॉमन है, ठीक है, और कोई चीज़ कॉमन है क्या जिनका मैं पेयर बना सकता हूँ? नहीं। तो टू मल्टीप्लाई बाय टू यहाँ पर मैं ले लूँगा, एक टू यहाँ से आया, एक टू यहाँ से आया और ये फोर हो गया, ठीक है। तो इसका HCF हो गया फोर। तो HCF क्या होता है ये तो आपको पता चल गया अभी, ठीक है। बट ये मैंने नंबर लाइन क्यों ड्रॉ करी है? नंबर लाइन मैंने ड्रॉ करी है ये पता लगाने के लिए कि HCF क्या होता है। अब HCF जो होगा वो सबसे बड़ा नंबर होगा जो कि क्या करेगा, दोनों को डिवाइड मारेगा, सबसे बड़ा नंबर जो कि दोनों को डिवाइड मार दे। और वर्स्ट केस में अगर कोई नंबर मार ही नहीं रहा है डिवाइड दोनों नंबर्स को, तो क्या होगा उनका HCF? उनका HCF वन होगा। तो नंबर लाइन में मान लो दो नंबर्स हैं, एक है m एक है n, और ये टू से छोटा भी हो सकता है, बट let us assume ये थोड़े बड़े नंबर्स हैं m और n, कोई भी नंबर हो सकता है ये, ठीक है, it can be any number, m है एक n है। अगर मुझे प्रोग्रामेटिकली ये काम करना है तो ये काम प्रोग्रामेटिकली करना तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा कि यार इनके फैक्टर्स निकालो फिर उनमें से कॉमन ले लो। ये काम आप पेन पेंसिल से कर सकते हो, एग्जाम में ज़रूर कर सकते हो, लेकिन प्रोग्रामेटिकली क्या हमारी स्ट्रैटेजी रहेगी एक ऑप्टिमल वाली, उसके बारे में बात करते हैं। तो प्रोग्रामेटिकली अगर मैं बात करूँ स्ट्रैटेजी की, तो ज़ीरो से लेके एम और फिर एन, ये मैंने नंबर लाइन पे प्लॉट कर दिए हैं। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि भाई देखो ऐसा है, वन तो रहना ही रहना है, ठीक है, क्या बोला मैंने अभी, वन तो रहना ही रहना है। तो मैं क्या करूँगा, वन से स्टार्ट करूँगा, पहले ये चेक करूँगा क्या वन इन दोनों का HCF है, ठीक है। फिर क्या करूँगा, फिर मैं चेक करूँगा कि क्या टू इन दोनों का HCF है। फिर मैं क्या करूँगा, चेक करूँगा क्या थ्री इन दोनों का HCF है, एंड सो ऑन में जाऊँगा कहाँ तक, सबसे छोटे नंबर तक। तो मैं अगर एक फॉर लूप चला दूँ वन से लेके एम तक और चेक करूँ कि क्या जो नंबर है, मैं यहाँ पर आई लिख देता हूँ, आई जो है वन टू एम तक जाएगा, I divides m and I divides n, अगर ये दोनों बातें सच हो जाती हैं तो मैं कह दूंगा HCF is equal to I, ठीक है। लेकिन बात यहाँ पे यहाँ पे भी ख़त्म नहीं हुई है। अगर मान लो कोई आगे मुझे दूसरा नंबर, मान लो कि टू जो है दोनों को डिवाइड मारता है, let us assume दो जो है नंबर टू वो दोनों नंबर को डिवाइड मारता है, एम को भी और एन को भी। उसके बाद मान लो थ्री भी दोनों नंबर को डिवाइड मारता है, तो मेरा HCF रिप्लेस हो जाएगा थ्री से। तो जैसे जैसे मुझे बड़ा नंबर मिलता जाएगा मेरा HCF ये अपडेट होता जाएगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ उसको कीप्स अपडेटिंग, ये अपडेट होता जाएगा और फाइनली मुझे क्या मिलेगा, मुझे हाईएस्ट नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ, वन से स्टार्ट कर रहा हूँ, वन टू मिनिमम नंबर, क्योंकि यार देखो अगर m से आगे निकल गया मैं तो कोई बड़ा नंबर तो m को डिवाइड कर नहीं पाएगा ना, m से बड़ा नंबर m को डिवाइड तो कर नहीं पाएगा, इसलिए मैं इन दोनों में से जो सबसे छोटा नंबर है वहाँ तक जाऊँगा, ठीक है। तो m क्या है, सबसे छोटा है m और n में से, तो मैं वन टू मिनिमम नंबर तक जाऊँगा, m मेरा मिनिमम नंबर है, i को लेके जाऊँगा और उसके बाद ये बात चेक करूँगा, ठीक है। तो ये मेरा एक स्यूडो कोड बन चुका है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ स्यूडो कोड। आई होप कि समझ में आ गया सबको कि ये कोड क्यों काम करेगा। ये कोड इसलिए काम करेगा क्योंकि यार देखो आप, मैं इस पर यहाँ पर एरो, एरो लगा के लिख देता हूँ कि भाई m जो है वो मिनिमम नंबर है, और ये काम इसलिए करेगा क्योंकि Highest Common Factor की डेफिनेशन ये है कि वो सबसे बड़ा नंबर जो कि दोनों को डिवाइड मार दे, खत्म बात। अगर मैं बात करता हूँ 28 और 12 की और मैं कहता हूँ कि इसका HCF 4 है, तो इसका HCF 4 इसलिए है क्योंकि आप 4 से बड़ा कोई नंबर ढूंढ ही नहीं सकते जो 28 को भी डिवाइड कर दे, 12 को भी डिवाइड कर दे। 4 28 को कैसे करता है, 4 मल्टीप्लाई बाय 7 होता है, और 12 को कैसे करता है, 3, ठीक है। इससे बड़ा कोई नंबर आप नहीं ढूंढ सकते, इसी को HCF बोलते हैं। छोटा ढूंढ सकते हो, 2 है छोटा, बड़ा नहीं ढूंढ सकते जो कि दोनों को डिवाइड मार दे, इसी को HCF बोलते हैं। बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, बस ये है कि लोग रटते हैं इसलिए समझ में नहीं आता है उनको। अब मैं क्या करूँगा, आप लोगों को Python की सहायता से दिखाऊंगा कि ये रूटीन में कैसे लिखूंगा। मैं जाऊँगा, सबसे पहले तो मिनिमम नंबर ढूंढूंगा दोनों में से, दोनों में से जो मिनिमम नंबर होगा वहाँ तक अपना लूप चलाऊंगा और चेक करूँगा कि क्या वो दोनों को डिवाइड मार रहा है। और हम ये भी चेक करेंगे कि 28 और 12 का जो हमारा HCF आएगा वो 4 आएगा, और 14 और 30 का हमारा HCF 2 आएगा, और हमारा 6 और 4 का HCF क्या आएगा वो भी 2 आएगा, ठीक है। और अगर मान लो इसमें से 5-6 कॉमन मैं ले पाता तो मैं उनको भी कॉमन ले लेता और वो भी मेरा यहाँ पर काम कर जाता है, क्योंकि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं वो कॉमन चीज़ें निकाल रहा हूँ दोनों नंबर में से और उनको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ to get the highest number जो कि दोनों को डिवाइड करेगा, ठीक है, जो कि दोनों को डिवाइड करेगा। चलते हैं और इसको ज़रा सा कोड कर लेते हैं, मज़ा आने वाला है। वी एस कोड में चलते हैं। सो गाइस यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने वी एस कोड में, और यहाँ पर मैं करने क्या वाला हूँ कि एक नई फाइल बनाऊँगा मेन डॉट पी वाई, और मेन डॉट पी वाई के अंदर मैं क्या करूँगा, अ, सबसे पहले नंबर लिखूंगा, ठीक है, नंबर 1 लिखूंगा कि भाई आपका पहला नंबर क्या है जिसका आप एलसीएम निकालना चाहते हो, और, अ, सॉरी HCF निकालना चाहते हो, not LCM, HCF निकालना चाहते हो। और मैं यहाँ पर लिखूंगा int input enter first number और बैक स्लैश एन। सिमिलरली मैं सेकेंड नंबर के लिए नम टू लिखूंगा। और अभी आपको समझ में आ गया है तो मुझे नहीं लगता कि आपको दिक्कत होगी जो भी मैं लॉजिक लिखूंगा उसमें। मैं यहाँ पर लिखूंगा, अ, if num one is greater than num two. मैं वन लाइनर्स नहीं लिख रहा हूँ, मुझे प्लीज़ कमेंट में ये मत बताना कि आप वन लाइनर भी लिख सकते हो। मैं यहाँ पर इस तरह से लिख रहा हूँ इफ स्टेटमेंट की सबको समझ में आए, ठीक है। If num one is greater than num two, um, M X is equal to M X मतलब max is equal to num one, ठीक है, वरना क्या करूँगा मैं, else M X is equal to num two, ठीक है। तो इन दोनों में से जो सबसे बड़ा नंबर है वो आ जाएगा। अब मैं क्या करूँगा, एक लूप चलाऊंगा फॉर आई इन रेंज, कहाँ तक चलाऊंगा, जो मैक्सिमम नंबर है, सॉरी मिन नंबर, मुझे मिन चुनना था, एम एन एम एन कर देता हूँ, मैक्स नहीं चुनना था, मुझे मिन चुनना था, एम एन। तो मैं कहूँगा अगर इसको रिप्लेस कर देता हूँ नम टू नम वन, ठीक है। अगर नम टू बड़ा है नम वन से तो मिन नम वन हो जाएगा, वरना मिन नम टू हो जाएगा। तो मैं कहाँ तक जाऊँगा, मिन तक जाऊँगा। तो मैं वन से लेके एम एन प्लस वन कर दूंगा इसको। क्यों कर रहा हूँ एम एन प्लस वन? क्योंकि रेंज फंक्शन जो होता है ना, अगर मैंने one comma M N plus one लिखा तब वो वन से लेके एम एन तक जाएगा, इंक्लूडिंग एम एन। ये वाला जो नंबर होता है जो मैंने सेलेक्ट किया है रेंज फंक्शन का सेकंड आर्ग्यूमेंट, वो रेंज फंक्शन इंक्लूड नहीं करता, यानी कि आई की वैल्यू वो नहीं होगी कभी, उससे एक कदम कम होगी, इसलिए मैंने एक कदम जोड़ दिया था कि एम एन तक जाए मेरा आई। तो आई अगर वन कॉमा एट है तो आई मेरा जाएगा one two three four five six seven तक, और अगर वन कॉमा नाइन है तो एट तक जाएगा, इसलिए मैंने एम एन प्लस वन कर दिया। आई होप कि यार आप समझ गए होंगे, कुछ ज़्यादा ही मैं बोल रहा हूँ। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा if I sorry if num one percent I equals to equals to zero, यानी कि आई ने नम वन को डिवाइड कर दिया, and num two percent I equals to equals to zero, यानी कि ये ब्रैकेट एक्चुअली रिडंडेंट है, नम वन आई से डिवाइड हो रहा है, नम टू भी आई से डिवाइड हो रहा है, यानी कि रिमाइंडर जीरो आ रहा है तो डिवाइड हो रहा है पूरा पूरा, तो मैं कह दूंगा H C F is equal to I, और ये लूप चलने दूंगा मैं, पूरा अंत तक चलने दूंगा। और फाइनली जब ये लूप खत्म हो जाएगा तो मेरे पास हाईएस्ट नंबर आ जाएगा। एक्चुअली ये सारे कॉमन फैक्टर्स को एक एक करके एच सी एफ असाइन करता रहेगा। जैसे मान लो अगर हम बात करें फोर कॉमा फोर्टीन की, तो सबसे पहले वो टू को कर देगा एच सी एफ, फिर आ, उसके बाद उसको कोई बड़ा नंबर नहीं मिलेगा इसलिए टू हो जाएगा एच सी एफ। अगर मैं फोर कॉमा ट्वेंटी एट की बात करूँ तो सबसे पहले वो टू को एच सी एफ बना देगा, फिर थ्री को चेक करेगा, दोनों को डिवाइड नहीं मारेगा थ्री, फिर फोर को चेक करेगा, दोनों को डिवाइड मार देगा फोर, फिर एच सी एफ फोर से अपडेट हो जाएगा। ऐसे ही मुझे Highest Common Factor मिल जाएगा। आई होप आप समझ गए होंगे। अब मैं लिख दूंगा दी एच सी एफ या फिर जी सी डी भी बोलते हैं एच सी एफ को, of these two numbers is, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा एच सी एफ, और एच सी एफ और जी सी डी एक ही चीज़ है, ठीक है। सेव किया मैंने, दो नंबर्स मुझे लिखना है, फोर और ट्वेंटी एट का मैंने निकाला था क्या, फोर और ट्वेंटी एट का मैंने फोर निकाला था, तो फोर मैंने गलती से यार वो दबा दिया एक ब्रैकेट, फोर और ट्वेंटी एट, ठीक है, फोर और ट्वेंटी एट का फोर आई, मैंने गलती से ब्रैकेट एक दबा दिया था क्योंकि मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि जो मेरा इनपुट है वो एक इंटीजर है। तो H C F G C D four हो जाएगा, और उसी के साथ साथ हम अगर निकालें पंद्रह और तीस का, प्रोग्राम रन कर लेते हैं पहले, फिर पंद्रह और तीस लिखेंगे। पंद्रह और तीस का क्या होगा अगर मैं आपको बताऊं, पंद्रह और तीस का पंद्रह ही होगा, और यहाँ पर मैंने जो है सेलेक्ट करके गलती से रन कर दिया इसको, तो सेलेक्ट करके रन नहीं करना है आपको, ऐसे ही रन करना है, वरना जो आपने लाइन सेलेक्ट की है सिर्फ उतना ही रन होगा। तो पंद्रह और तीस का पंद्रह होगा, क्योंकि पंद्रह वो सबसे बड़ा नंबर है जो कि दोनों को डिवाइड मारता है, ठीक है। तो हमने लिख दिया यहाँ पर HCF निकालने का प्रोग्राम। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, आ, इस लूप को मिनिमम नंबर तक चलाया और उसके बाद मैंने क्या किया कि ये दोनों को जो डिवाइड मारता था नंबर सबसे बड़ा वो चुन लिया, ठीक है। तो अगर मैं इंटरनेट पे आ जाऊँ और HCF टेबल यहाँ पर लिखूँ मैं, तो मुझे कोई HCF की what is the HCF of twenty four and sixty, इसका ट्वेल्व आ रहा है, ट्वेंटी फोर और सिक्सटी का देखते हैं, ट्वेंटी फोर और सिक्सटी का ट्वेल्व आ रहा है क्या, ट्वेंटी फोर और सिक्सटी, वैसे ट्वेल्व ही आ रहा है क्योंकि मैंने ऐसे ही कर लिया, ट्वेल्व से ही दोनों जा रहे हैं, ट्वेल्व से बड़ा कोई नंबर ऐसा है नहीं जो कि ट्वेंटी फोर और सिक्सटी दोनों को डिवाइड मार दे, ठीक है। तो आप चाहो तो और इनपुट्स के लिए चेक कर सकते हो। ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स का ट्वेल्व आ रहा है, ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स का देख लेते हैं, ट्वेंटी फोर, थर्टी सिक्स और ये देखो ट्वेल्व आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है HCF निकाल सकते हैं। इस अगर आप लोगों ने Python के मेरे प्रैक्टिस प्रोग्राम्स एक्सेस नहीं करे हैं, विद लॉजिक एंड एक्सप्लेनेशन मैंने बना रखे हैं Python के प्रैक्टिस प्रोग्राम, आप ज़रूर इस प्लेलिस्ट को एक्सेस करें। मैंने इसमें एक LCM कैलकुलेशन का भी डाला हुआ है प्रोग्राम, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि LCM और HCF एक ऐसी चीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा पूछी जाती है आजकल एग्ज़ाम वगैरह में। ये आपसे एप्टीट्यूड और जो आपकी प्रोग्रामिंग स्किल्स हैं उन दोनों का इम्तिहान आपका ले लिया जाता है। तो मैं यही बोलूँगा कि आप लोग अगर इसको जो है सॉल्व करोगे HCF LCM को, तो इंटरेस्टिंग वे में मैंने आपको सबसे पहले ये बताया कि HCF और LCM क्या होते हैं और उसके बाद मैंने प्रोग्रामेटिक वे बताया। तो आपको मैं दोनों ज्ञान एक साथ दे रहा हूँ, मैं एज्यूम करके नहीं चलूँगा कि आपको पता है HCF क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं वो भूल जाते हैं, ठीक है, कि क्या होता है HCF LCM। कई चीज़ें होती हैं मैं ही भूल जाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमने HCF पहले देखा क्या होता है। HCF GCD एक ही चीज़ होता है, GCD की फुल फॉर्म होती है greatest common divisor, common factor common divisor एक ही बात है, ठीक है। तो GCD और HCF एक ही चीज़ है, आप लोग इस प्रोग्राम की सहायता से निकाल सकते हो। आई होप कि आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगा। अगर लगा तो यार लाइक कर दो। और यार मैं सिर्फ कहने के लिए नहीं कहना चाहता, मैं सिर्फ कह के तेज़ी से बोल दूँ कि यार इस वीडियो को लाइक करें, और वो मैं नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ दिल से आप लोग अपने आप से पूछें यार अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो क्या आप लाइक कर सकते हैं, एक अपने आप को एक सवाल पूछें और उसके बाद लाइक करें। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.